थूप की किर्णों से सूरे की किर्णों से जो आपकी तोचा जलती है यहाँ गर्मी के आने के साथ अपने में एक बहुत बड़ी समस्या लेकर आती है मसीनी युग है आपको काम पे जाना ही है आप काम नहीं छोड़ सकते आप चेरा ढखते हैं सब करते हैं लेकिन हर समय सब कुछ पॉसिबिल नहीं है तो अगर संटैन हो गया साथियों तो आज हम आपको उसका निदान बताएंगे दो रुपए के खर्चे का निदान है और वास्तम में दो रुपए के खर्चे का निदान है और आपको पंदरा दिन के अंदर आपके संटैन को कमी लाने में मदद करेगा नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखना हमियोपेथे क्लीनिक के इस प्रोग्राइम में आपका स्वागत है साथियों गर्मियां आ रही है और गर्मियों के साथ आज के इस मसीनी युग में बाहर निकलने की एक कीमत चुकानी पड़ती है वह आहा है इसकीन का काला होना खास्त और से फेस की स्कीन का काला होना संटैन होना खास्त और से हमारे परिवार और समाज की महिलाएं इस बास से बहुत परिसान रहती है तो यह महिलाओं के लिए बहुत उचित वीडियो है, बहुत उचित वक्त है, हमारे लिए आप सब के लिए अपनी देवी तुल, माताओं, बहनों, बच्चों के लिए यह वीडियो बनाने का बहुत असान सा नुस्का सातियों जो आपके संटैन को खतम कर सकता है आपके स्किन के मिलेनिन पिगमेंट को खतम करके आपके चेहरे को 15 दिन के अंदर साप कर सकता है बहुत ही अद्बुत नुस्का है सातियों और बहुत असान नुस्का है इस नुस्खे की लागत तीन रुपए भी नहीं है पन्ने की पस केवल थोड़ी सी आपकी महनत है वो भी पाँच मिनिट की तो साथियों गर्मी का एक बहुत पड़ी समस्या संटैन जिसके लिए आप लेजर कराते हैं जिसके लिए आप लूटा थायों ट्रीटमेंट लेते हैं तमाम देने क्या क्या करते हैं लेकिन निसान नहीं जाते हैं आपको ताज़ुब होगा आपके किचन में रखी एक दो इ करने में समर्थ है और इसके लिए साथियों कुछ नहीं करना है कहते हैं कि बड़ी चीज़ें आसानी से हो जाले करती हैं छोटी चीजों में ज्यादा उर्जा लगती है तो यह बड़ी चीज का उधारण है आपको साथियों लेनी है टुमैटो की प्यूरी यानि टमाटर क जूस उसको थोड़ा सा बाइल कर लेना है तो टुमैटो की प्यूरी आपको एक बाउल लेनी आदा बाउल छोटा वाला बाउल लेनी है और उसमें आपको दो चम्मच ताजा नीबू का रस यानि लेमन जूस मिला देना है यहाँ जो पेस्ट त्यार होगा इसको आपको प्रती दिन त्यार करके फ्रेस इसको आपको अपने चेरे पे 20 मिनिट के लिए लगा छोड़ देना है उसके बाद चेरे को धो लेना है ऐसा अगर आप 15 दिन तक करते हैं तो मैं समझता हूँ मुझे लोगों से रिव्यू मिला यह नुसका करने पे कि उनका संटेंट खतम हो गया है है ना अद्बुत नुसका सातियों हमने आपसे वादा करा था कि बड़ी चीज आसान और आसानी से होती है और छोटी चीज में जादा कष्ट होता है तो यह बड़ी चीज है संटेंट और यह असानी से जाएगी आपके टमाटो की प्यूरी या जूस से और उसमें दो चमच नीबू के ताजी नीबू यानि लेमन के रस से पस इत्ता के वाल आपसे एक्सपेक्टेड है पंदरा दिन के अंदर अपने संटेंट को खतम करने की और अगर खतम नहीं होगा हम कहते तो आप उसकी और अगरसर हो जाएंगे उसकी और आगे बढ़ जाएंगे साथियों और साथियों हम आपको ये भी बताएंगे कि ऐसा क्यों होगा ऐसा साथियों इसलिए होगा कि टुमेटो यानि टमाटर में सेलीनियम नाम का कंपाउंड पाय जाता है जो आपके ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है और जब आपका ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है तो भी कंट्रोल होता है साथ में टमाटर में लाइकोपीन भी पाए जाता है फ्लेबनोइट्स भी पाए जाते हैं जो की बहुत कारगर होते हैं और विटामिन एक का भी एक रिस्क सोर्स है और साथियों लेमन आपको इसलिए लाब देगा आपके संटैन को खतम करने में कि एक तो इसको कहते ही संशाइन फ्रूट हैं संशाइन मतलब एक जहां पे चमक का उधारर देना होता है वहां पे लेमन आता है लेकिन जो मेन भी सय है इसमें सिट्रॉल नाम का कंपाउंड पा कंपाउंड आपके संटैन को खतम करने में समर्थ है यह नुसका करिए साथियों 15 दिन और हमको कमेंट पोर्शन में लिखके बताइए कि आपका संटैन कम होना शुरू हुआ की नहीं और कम होने कम आप दंड यह है आप नहीं दूसरा आप से कहने लगे आप क्या कर रहें जो संटैन कम हो रहा है मन में कोई क्वेरी हो साथियों तो वाट्सैप करिए हमारे वाट्सैप नंबर पर प्रियास करेंगे आपकी बात का जवाब दे सकें निवेदन करेंगे साथियों अगर आपको एक बड़ी समस्या का छोटा सा यह निदान अच्छा लगा हो तो अप सब्सक्राइबर तो आप हमारे हैं ही लेकिन अपने अनिश्ट मित्रों और सातियों से इस चैनल को सब्सक्राइब कराइए गा आपका सातियों अपना कीमती वकत हमारी बाते सुने में इंवेस्ट करने के लिए बहुत-बहुत आभार मुझे बहुत कुशी होगी अगर देखा लाब दे, धन्ने बाद करें जारी एतारी क्यांज श newly oben बाद करन दोंकर है जा को शोर्ण है जलिए इती एंग कर अै दो 구偉र कर दो आने in झाल झाल